आर्पियस ज्योतिश में आपका स्वाकत हैं मैं हूँ अंजली मेने साथ मौझूद है जानते हैं आज का राशी फलवा पंचांग मैं हूँ आपके साथ खुशी सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग आज बुधवार पंद्रह नवंबर दो हजार तेईस है विक्रम समवत सर दो हजार असी नल शक समवत उननी सो पैतालीस शोब कृत सूर्योदे प्रातर छे बचके 21 मिनट पर हुगा सूर्यास्ट शाम पांच बचके 40 मिनट पर होगा कार्तिक कृष्ण पक्ष्टिथी द्वितियाक दोपहर एक बचके 47 मिनट तक रहेगी नक्षत जैश्खा रातरी तीन बचके एक मिनट तक रहेगा योगतिगंद दोपहर बाराः बचके आर्ट मिनट तक रहेगा सूर्यास्ट तुला राशी में विराजमान रहेंगे चंग ब्रिश्चिक राशी में विराजमान रहेंगे शुप समय नहीं आशुप समय राहुकाल बबच्यर 12 बचके एक मिनट से एक बचके 26 मिनट तक रहेगा इस समय कोई भी शुब कार्य प्रारम करेंगे तो आपके कार्य में दिक्कते और कथिनाय आ सकती हैं हो सकता आपका कार्य सफल ना हो इसलिए इस समय को टाले शुब समय का इंतजार करें जोतिश परामर्ष के लिए संपर्ट करें रगुनात प्रसाद शास्त्री जी से 9453555111 पर रात 10 बजे से 12 बजे तक निशुद आईए जानते हैं आज का संपूर्ण राशिफल सबसे पहले जानते हैं जानते हैं मेश राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है आज कोई भी नया कार्य प्रारंब करने का मन बना रहे हो तो प्रातर 10 बजे के बाद अपना कार्य प्रारंब करें सफलता मिलेगी जानते हैं व्रशव राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है आज सोचे हुए कार्यों में सफलता मिलने के अधिक योग बने हुए हैं शिवजी की पूजा आराधना करने के बाद घर से निकले दिन उत्तम रहेगा जानते हैं मिथुन राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है आज समय के स्थिती आपके अनुकूल दिख रही है अपने कार्यों को मन लगा कर करें सफलता सुनिशित है लंबी आत्रा से परहेज करें जानते हैं तरक राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है आज शत्रू बल्वान दिख रहा है पूरी तरह से सतर्क रहने की अवश्यक्ता बनाए रखिए लापरवाही असाउधानी परिशानी का कारण बन सकती है हनुमान जी की पूजा रातना में रूची रखें जानते हैं सिंग राशी के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है आज सभी कार्य पूर्ण साउधानी के साथ में करें लापरवाही से किये गए कार्यों में नुकसान का सामना करना बढ़ सकता है धार्मिक कार्यों में शामिल होने के अवसर प्राप्थ हो सकते हैं जानते हैं कन्या राशी के जातकों का आज आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज धार्मिक कारियों में आपका धन खर्च हो सकता है। लंबी आत्राएं करनी पर सकती हैं। किसी की मदद के लिए दोड़ भागी करनी पर सकती है। जानते हैं धनू राशी के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज नौकरी पेसा जातकों को अपने उच्च अधिकारियों से साउधानी बना कर रखने की आवशकता है। किसी की गलत बातों में ना आएं। किसी को अहित करने का विचार आपके लिए परिशानी का कारण बन सकता है। जानते हैं मकर राशी के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज शत्रु मित्रता भाव अपना सकते हैं। जो व्यक्ति आपके लिए शत्रु भाव अभी तक अपना रहा था, आज वो मित्रवत वैवहार कर सकता है। लेकिन उससे साउधानी पना कर रखें। जानते हैं कुम राशी के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज आपको महनत अधिक करनी पर सकती है, लेकिन परिशान होनी की कोई अवश्यक्ता नहीं क्योंकि महनत का फल आपको अवश्य प्राप्त होगा। जानते हैं अंतिम राशी मीन राशी के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज कोई भी नया कार्य प्रारंब करने का मन बना रहे हों, तो दो पहर के बाद कार्य प्रारंब करें सफलता सुनिश्रित है। घ्यान रखें किसी महिला से भिरना परिशानी का कानण बन सकता है। जोतिश पड़ामर्ष के लिए रगुनात प्रसाद शास्त्रेजी से संबर्ख करें। 94535555111 इस पर प्रत्य एक दिन ब्रात्री 10 से 11 बजे तक वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं।